हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा youtube channel Subah study पे। तो चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे speedy का करंट अफेयर, जो कि objective के रूप में टेस्ट पेपर रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन हो जाएगा, इसका पहला क्वेश्चन है, किस भाषा के लेखक पेरुमल मुरुगन ने वर्ष 2023 का जेसीबी अवार्ड जीता है? बोल रहा है कि किस भाषा के लेखक पेरुमल मुरुगन ने वर्ष 2023 का जेसीबी अवार्ड जीता है। पहले आप अनुमान लगा लीजिए, उसके बाद मैं आंसर बताऊंगा, क्योंकि ये, ये टेस्ट पेपर के रूप में रहेगा। तो ये हो जाएंगे तमिल के लेखक। तमिल के लेखक पेरुमल मुरुगन ने वर्ष 2023 का जेसीबी अवार्ड जीता है। से आगे देखेंगे, तीन नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, एमी अवार्ड जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन बनी है? एमी अवार्ड जीतने वाली कहेगा कि पहली भारतीय महिला कौन बनी है, तो ये हो जाएंगी एकता कपूर, ऑप्शन डी एकता कपूर। चार नंबर हो जाएगा, किस सुंदरी ने बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता है? किस सुंदरी ने बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता है? तो ये हो जाएगा सेनिस पाइलियोसिस, सेनिस पलासियोस। और ये किस देश की हैं? तो निकारागुआ की है। आगे देखेंगे, पाँच नंबर हो जाएगा, पाँच नंबर क्वेश्चन है, इंडिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में इंटरनेशनल जूरी पैनल की अध्यक्षता किसने किया? इंडिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में इंटरनेशनल जूरी पैनल की अध्यक्षता कहेगा किसने किया? तो ये किए हैं शेखर कपूर ने। छः नंबर हो जाएगा, हाल ही में कौन एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा शतक यानी पचास शतक जुड़ने वाले खिलाड़ी बने हैं? तो ये हो जाएंगे ऑप्शन सी विराट कोहली, जो कि भारत के क्रिकेटर हैं। आगे देखेंगे, सात नंबर हो जाएगा, सैम अल्टमैन के स्थान पर ओपन एआई के नए सीईओ कौन बने हैं? सैम अल्टमैन के स्थान पर ओपन एआई के नए सीईओ कौन बने हैं? तो ये हो जाएंगे एमेट सीयर, ऑप्शन सी हो जाएगा एमेट सीयर। आठ नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? हाल ही में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो ये हो जाएंगी डायना एडुलजी, ऑप्शन हो जाएगा ए डायना एडुलजी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नौ नंबर है, केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई के नए संयुक्त निदेशक कौन बने हैं? सीबीआई के संयुक्त निदेशक कौन बने हैं? बी चंद्रशेखर बने हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। सीबीआई के गठन कहेगा कब हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ था और इसका मुख्यालय नई दिल्ली हो जाएगा। दस नंबर है, पोलिश पेय कंपनी डिक्टाडोर ने दुनिया के पहली एआई सीईओ नियुक्त किया है, जिसका नाम क्या है? बोल रहा है कि उसका नाम बताना है तो मीका। ऑप्शन हो जाएगा बी मीका। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, किस महिला क्रिकेटर को अक्टूबर 2023 के लिए ICC player of the month सम्मान मिला है? इसका ऑप्शन इधर देखते हैं। बोल रहा है कि किस महिला क्रिकेटर को अक्टूबर 2023 के लिए ICC player of the month चुना गया है? तो ये हो जाएंगी ग्यारह नंबर का हो जाएगा हीली मैथ्यू, जो कि वेस्ट इंडीज के हैं। बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भारत में पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर कोस्टा सेरेना के डोमेस्टिक सेलिंग का उद्घाटन किसने किया? भारत में पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर कोस्टा सेरेना के डोमेस्टिक सेलिंग का उद्घाटन किसने किया? तो ये किए हैं सर्बानंद सोनोवाल। ऑप्शन हो जाएगा ए, सर्बानंद सोनोवाल। अगला क्वेश्चन हो जाएगा तेरह नंबर, नौ नवंबर को भारत के किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया है? नौ नवंबर को भारत के किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया है? तो उत्तराखंड। उत्तराखंड का गठन हुआ था नौ नवंबर दो हज़ार ईस्वी में। दो हज़ार ईस्वी में भारत के तीन राज्य के गठन हुआ। एक नवंबर दो हज़ार में छत्तीसगढ़ का गठन हुआ, नौ नवंबर दो हज़ार ईस्वी में उत्तराखंड का गठन हुआ और पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी में झारखंड का गठन हुआ था। इसमें हो जाएगा ऑप्शन बी, नौ नवंबर को भारत, भारत के किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया है? तो उत्तराखंड मनाया है। चौदह नंबर हो जाएगा, संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्सरसाइज मित्र शक्ति 2023 का आयोजन भारत और किस देश के साथ किया गया है? मित्र शक्ति का आयोजन भारत और बोल रहा है कि किस देश के साथ हुआ है? तो भारत और श्रीलंका के साथ हुआ है। ऑप्शन हो जाएगा डी। आगे देख लेंगे पंद्रह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, किस टीम ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? बोल रहा है कि किस टीम ने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो ये टीम हो जाएगा पंजाब। सोलह नंबर है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पंचानवे सदस्य देश कौन बना है? अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पंचानवे सदस्य देश कहेगा तो कौन बना है? तो ये देश हो जाएगा चिली। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का गठन हुआ था 2015 में और कहेगा इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय हो जाएगा भारत में गुड़गांव हरियाणा। आगे देख लेंगे सत्रह नंबर हो जाएगा, किस हॉकी टीम ने वुमेन्स एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो वह देश हो जाएगा भारत। किस हॉकी टीम ने वुमेन्स एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो अपना देश हो जाएगा भारत, ऑप्शन ए। भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त कहेगा कि कौन बने हैं? तो ये हो जाएंगे हीरालाल समारिया। हीरालाल समारिया वर्तमान में भारत के मुख्य सूचना आयुक्त हैं। आगे देख लेंगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टाइम आउट के कारण आउट होने वाले प्रथम बल्लेबाज बने हैं? हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टाइम आउट के कारण आउट होने वाले प्रथम बल्लेबाज बन गए हैं? तो ये हो जाएंगे एंजेलो मैथ्यूज, जो कि श्रीलंका के हैं। बीस नंबर है, किस भारतीय मूल की लेखिका को ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज 2023 से सम्मानित किया गया है? किस भारतीय मूल की लेखिका को ब्रिटिश अकादमी बुक प्राइज 2023 से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नंदिनी दास को। अगला क्वेश्चन हो जाएगा इक्कीस नंबर है, बाल विज्ञान महोत्सव का उद्घाटन किसने किया? बाल विज्ञान महोत्सव के कहेगा उद्घाटन किसने किया? डॉक्टर जितेंद्र सिंह, ऑप्शन हो जाएगा सी। बाईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, वर्ष 2023 के रोहिणी नैयर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? रोहिणी नैयर पुरस्कार 2023 में किसे दिया गया है? रोहिणी नैयर पुरस्कार कहेगा 2023 में किसे दिया गया है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा दीनानाथ राजपूत को। तेईस नंबर है, हाल ही में जारी वर्ष 2023 की हुरन इंडिया परोपकारी सूची में किसे शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? हाल ही में जारी वर्ष 2023 की हुरन इंडिया परोपकारी सूची में किसे शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसमें शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है शिव नादर को। और ये क्या थे? तो ये एच सी एल जो कंपनी है उसका डायरेक्टर थे। आगे देखेंगे चौबीस नंबर हो जाएगा, फीफा पुरुष विश्व कप 2034 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? फीफा पुरुष विश्व कप 2034 की मेजबानी करेगा तो सऊदी अरब करेगा। जापान को पीत आतंक के देश के नाम से जानते हैं या उगते सूर्य के देश के नाम से जानते हैं। काला वन कहेगा, काला वन पाया जाता है जर्मनी में। आगे देखेंगे पच्चीस नंबर हो जाएगा, एक नवंबर 2023 को सात राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों का स्थापना दिवस मनाया गया है, जिनमें कौन सा राज्य शामिल नहीं है? एक नवंबर 2023 को सात राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेशों का स्थापना दिवस मनाया गया है, तो उसमें बोल रहा है कि कौन सा राज्य शामिल नहीं है, तो ये राज्य हो जाएगा राजस्थान। इसका स्थापना दिवस मनाया जाता है तीस मार्च को। आगे देखेंगे छब्बीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, किस महिला फुटबॉलर ने वर्ष 2023 का बेलन डी ओ बेलन डी ओर पुरस्कार जीता है? बोल रहा है कि किस महिला फुटबॉलर ने वर्ष 2023 का बेलन डी ओर पुरस्कार जीता है, तो ये हो जाएंगी एताना मोनमाती, एताना बोनमाती। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में वनडे विश्व कप में सबसे तेज शतक चालीस बॉल में लगाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? हाल ही में वनडे वनडे में कह रहा है कि विश्व कप में सबसे तेज शतक यानी कि चालीस बॉल पर लगाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं, तो ये हो जाएंगे ग्लेन मैक्सवेल। आगे देखेंगे अट्ठाईस अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, पंद्रह नवंबर 2023 को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है? तो ये राज्य हो जाएगा झारखंड, और ये अलग हुआ था बिहार से।
हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण भारत और किस देश के बीच आयोजित किया गया है? भारत और नेपाल के बीच किया गया है। आगे देख लेंगे, आईएसआर ने अधिक उपज देने वाली काली मिर्च की किस्म को विकसित किया है, उसे क्या नाम दिया गया है? तो उसे नाम दिया गया है चंद्रा। आईएसआर ने आईएसआर ने अधिक उपज देने वाली काली मिर्च की किस्म को विकसित किया है, उसे बोल रहा है कि क्या नाम दिया गया है? तो उसे नाम दिया गया है चंद्रा। आगे देख लेंगे, हाल ही में भारत के महासर्वेक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? हाल ही में भारत के महासर्वेक्षक के रूप में कहेगा किसे नियुक्त किया गया है? तो इसमें हो जाएंगे हितेश कुमार, ऑप्शन हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन हो जाएगा बत्तीस नंबर, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस कहेगा किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसमें हो जाएगा सोलह नवंबर। तैंतीस नंबर हो जाएगा, नेशनल मेटलर्जिस्ट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? नेशनल मेटलर्जिस्ट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसमें हो जाएंगे डॉक्टर देवाशीष भट्टाचार्य, ऑप्शन हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन हो जाएगा चौंतीस नंबर है, किस पुरुष क्रिकेटर को अक्टूबर 2023 के लिए ICC player of the month को सम्मानित किया गया है? किस पुरुष क्रिकेटर को अक्टूबर 2023 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार दिया गया है? तो ये हो जाएंगे रचिन रविंद्र, जो कि न्यूजीलैंड के हैं, रचिन रविंद्र। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा पैंतीस नंबर है, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने किस शहर में विद्या समीक्षा केंद्र का उद्घाटन किया है? हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने किस शहर में विद्या समीक्षा केंद्र का उद्घाटन किया है? तो यह शहर हो जाएगा शिमला, ऑप्शन हो जाएगा ए शिमला में। शिमला में हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने विद्या समीक्षा केंद्र का उद्घाटन किया है। छत्तीस नंबर देखेंगे, India US defence acceleration system की पहली निवेशक बैठक आयोजन कहाँ किया गया है? India US defence acceleration system की पहली निवेशक बैठक का आयोजन कहेगा कि कहाँ किया गया है? तो ये हो जाएगा भारत के नई दिल्ली में, ऑप्शन हो जाएगा ए। आगे देख लेंगे, सैंतीस नंबर हो जाएगा, पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित होने वाले चौथे भारतीय कौन बने हैं? पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित होने वाले चौथे भारतीय कह रहा है कि कौन बन गए हैं? तो ये हो जाएंगे doctor Syedna Mufaddal Saifuddin, doctor Syedna Mufaddal Saifuddin, option हो जाएगा बी। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया? ये तो ये हो जाएगा option C Fatima Bibi. Supreme court की पहली महिला जज कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो फातिमा बीबी। आगे देखेंगे, उनचालीस नंबर हो जाएगा, महिलाओं की सुरक्षा के लिए किस राज्य ने हाल ही में सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया है? सेफ सिटी प्रोजेक्ट कहेगा किसने शुरू किया है? तो उत्तर प्रदेश। महिलाओं की सुरक्षा के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन हो जाएगा सी। चालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, चालीस नंबर हो जाएगा, दुनिया के सबसे बड़े एकल साइट और ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किस देश में किया गया है? दुनिया के सबसे बड़े एकल साइट और ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन कहेगा कि किस राज्य, किस देश में किया गया है? तो ये हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात, और इसका राजधानी कहेगा तो अबू धाबी हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ए। इकतालीस नंबर है, संयुक्त सैन्य अभ्यास ऑस्ट्रा हिंद 2023 भारत और किस देश के बीच आयोजित किया गया है? संयुक्त सैन्य अभ्यास ऑस्ट्रा हिंद 2023 भारत और किस देश के बीच आयोजित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन हो जाएगा डी। आगे देख लेंगे, बयालीस नंबर हो जाएगा, बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है सौरभ गांगुली को, ऑप्शन हो जाएगा बी। तैंतालीस नंबर देखेंगे, प्रतिवर्ष ग्यारह नवंबर को पूरे भारत में किस व्यक्ति के जन्मदिन पर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है? प्रतिवर्ष कह रहा है कि ग्यारह नवंबर को भारत में शिक्षा दिवस मनाया जाता है, तो ये किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो ये हो जाएंगे मोहम्मद अबुल कलाम आज़ाद के जन्म दिवस पर मनाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा चौवालीस नंबर, आईसीसी पुरुष यू उन्नीस क्रिकेट कप 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? आईसीसी पुरुष यू उन्नीस क्रिकेट विश्व कप 2024 का कहेगा कि आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ये होगा दक्षिण अफ्रीका में, ऑप्शन हो जाएगा बी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नए भारत के लिए नई शिक्षा नाम से राष्ट्रीय शिक्षा अभियान की शुरुआत किस राज्य में की है? तो ये राज्य हो जाएगा उड़ीसा, ऑप्शन हो जाएगा बी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नए भारत के लिए नई शिक्षा नाम से राष्ट्रीय शिक्षा अभियान की शुरुआत किस राज्य में की है? तो ये राज्य हो जाएगा उड़ीसा। और वर्तमान में जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, इनका जन्म उड़ीसा में ही हुआ है। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा छियालीस नंबर है, जम्मू कश्मीर के किस जिले के केसर को जीआई टैग दिया गया है? जम्मू कश्मीर के किस जिले को जीआई टैग दिया गया है? बोला किस जिले के केसर जो है उसे जीआई टैग दिया गया है, तो ये हो जाएगा किश्तवाड़ जिले, जो कि ऑप्शन हो जाएगा ए। सैंतालीस नंबर है, भारत ने किस देश के साथ फिर से ई वीजा सेवाएं शुरू कर दी है? बोल रहा है कि भारत ने किस देश के साथ फिर से ई वीजा सेवाएं शुरू कर दिया है, तो ये देश हो जाएगा कनाडा, ऑप्शन हो जाएगा बी। आगे देखेंगे, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, सैन्य एक्सरसाइज ब्रज प्रहार भारत और किस देश के बीच आयोजित किया जाता है? ब्रज प्रहार जो है भारत और अमेरिका के बीच आयोजित किया जाता है। ऑप्शन हो जाएगा सी। उनचालीस उनचास नंबर हो जाएगा, Atal innovation mission circular economy startup को आगे बढ़ाने के लिए किस देश के साथ समझौता किया गया है? तो ये हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पचास नंबर हो जाएगा, ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस इंडिया 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन हो जाएगा बी, गुजरात में। गुजरात में ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस इंडिया 2023 का आयोजन किया गया है। इक्यावन नंबर हो जाएगा, इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं वीर दास। ऑप्शन हो जाएगा डी। बावन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, श्रीलंका के त्रिकोणमाली में भारतीय स्टेट बैंक की शाखा का उद्घाटन कहेगा किसने किया है? तो ये किए हैं भारत के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने। ऑप्शन हो जाएगा बी। तिरपन नंबर हो जाएगा, चौवनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? जो चौवनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव था, कह रहा है कि कहाँ आयोजन किया गया है, तो ये, ये हो जाएगा गोवा। ऑप्शन हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे चौवन नंबर, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 का टाइटल किस टीम ने जीता है? आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 का टाइटल कहेगा कि किस टीम ने जीता है, तो ये हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन हो जाएगा बी। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2022 से किसे कहेगा सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएंगे बी और सी। ऑप्शन हो जाएगा D. Indian medical associ Indian medical association और भारतीय प्रशिक्षित नर्स एसोसिएशन को, बी और सी दोनों हो जाएगा। आगे देख लेंगे छप्पन नंबर हो जाएगा, वनडे क्रिकेट में सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज कौन बने हैं? वनडे क्रिकेट में सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज कहेगा कि कौन बने हैं, तो ये हो जाएंगे शाहीन अफरीदी। ऑप्शन हो जाएगा बी। संतावन नंबर हो जाएगा, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 में प्लेयर ऑफ the tournament का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 में प्लेयर ऑफ the tournament का कहेगा खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है, तो ये हो जाएंगे विराट कोहली। ऑप्शन हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन हो जाएगा अंठावन नंबर, भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 कहाँ आयोजित किया गया? भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 कहाँ आयोजित किया गया? तो ये फरीदाबाद में। ऑप्शन हो जाएगा सी।
माउंट एवरेस्ट के पास इक्कीस हज़ार पाँच सौ फीट से स्काई डाइव करने वाली पहली महिला कौन बन गई है? तो पहली महिला बन गई है ये शीतल महाजन। ऑप्शन हो जाएगा बी, शीतल महाजन माउंट एवरेस्ट के पास इक्कीस हज़ार पाँच सौ फीट से स्काई डाइव करने वाली पहली महिला बन गई हैं। आगे देखेंगे साठ नंबर हो जाएगा, भारतीय रेलवे की वन स्टेशन वन प्रोडक्ट पहल अब कितने स्टेशन पर चालू है? तो ये हो जाएगा दस सौ सैंतीस स्टेशन। ऑप्शन हो जाएगा बी। इकसठ नंबर है, हाल ही में आईसीसी ने किस देश के क्रिकेट बोर्ड को निलंबित कर दिया है? आईसीसी ने बोल रहा है कि किस देश के क्रिकेट बोर्ड को निलंबित किया है? तो ये हो जाएगा श्रीलंका के क्रिकेट बोर्ड। ऑप्शन हो जाएगा डी। आगे देखेंगे बासठ नंबर हो जाएगा, यूनेस्को ने भारत के किस शहर को संगीत का शहर घोषित किया है? यूनेस्को ने भारत के किस शहर को संगीत का शहर घोषित किया है? तो यह हो जाएगा ग्वालियर, जो कि मध्य प्रदेश में है। ऑप्शन हो जाएगा डी। संगीत अकादमी का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में और यूनेस्को के कहेगा गठन हुआ था उन्नीस सौ पैंतालीस में, जिसका मुख्यालय है पेरिस फ्रांस में। तिरसठ नंबर हो जाएगा, रेलटेल ने दूरसंचार आई आईटी और रेलवे सिग्नलिंग प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किया है? रेलटेल ने दूरसंचार आईटी और रेलवे सिग्नलिंग प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये हो जाएगा I E C limited, R E C limited के साथ, आर ई सी लिमिटेड के साथ समझौता किया है। आगे देखेंगे चौंसठ नंबर हो जाएगा, भारतीय तटरक्षक बल के किस जहाज को सेवामुक्त कर दिया गया है? भारतीय तटरक्षक बल को किस जहाज को सेवामुक्त कर दिया है? तो यह हो जाएगा संग्राम। ऑप्शन हो जाएगा बी। भारतीय तटरक्षक बल का स्थापना किया गया था उन्नीस सौ अठहत्तर में। पैंसठ नंबर हो जाएगा, प्रसिद्ध फुटबॉलर लियोन मेसी को अब तक कौन सा कौन सी बार बेलन डी ओर पुरस्कार दिया गया है? तो ये कहेगा कि कौन सी बार दिया गया है? तो ये हो जाएगा आठवीं बार। आठवीं बार फुटबॉलर लियोन मेसी को अब तक का मतलब कि आठवीं बार लियोन मेसी ने बेलन डी ओर पुरस्कार जीते हैं। आगे देखेंगे छाछठ नंबर हो जाएगा, भारत ने कम दूरी की किस बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? भारत ने कम दूरी की किस बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो ये हो जाएगा प्रलय। ऑप्शन हो जाएगा बी। सड़सठ नंबर है, भारतीय रेलवे किसके सहयोग से भारत गौरव पर्यटक ट्रेन की शुरुआत करने जा रहा है? तो ये हो जाएगा I R I R C T C के द्वारा। ऑप्शन हो जाएगा सी। आगे देखेंगे अड़सठ नंबर हो जाएगा, किस राज्य सरकार ने हाल ही में निर्यात को बढ़ावा देने के लिए राज्य की पहली निर्यात प्रोत्साहन नीति को मंजूरी दी है? तो ये हो जाएगा महाराष्ट्र सरकार। उनहत्तर नंबर है, राष्ट्रीय जल सहयोग एवं बाल विकास संस्थान ने किस शहर में पोषण भी पढ़ाई भी कार्यक्रम आयोजन किया है? तो ये हो जाएगा इंदौर, ऑप्शन हो जाएगा बी। इंदौर में राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास संस्थान ने कह रहा है कि पोषण भी और पढ़ाई भी कार्यक्रम की शुरुआत किया है, इंदौर जो कि मध्य प्रदेश में है। आगे देखेंगे सत्तर नंबर हो जाएगा, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में शीर्ष स्थान किसे हासिल किया है? मतलब कौन सा राज्य शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो ये हो जाएगा महाराष्ट्र। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल ये हुआ था कहाँ पे? सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल हुआ था गोवा में। और वही छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल कहेगा तो गुजरात में हुआ था। अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल होगा उत्तराखंड में। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन देखेंगे, आठ नवंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए विश्व रेडियोग्राफी दिवस की थीम क्या रखी गई है? विश्व रेडियोग्राफी दिवस की कहेगा थीम क्या रखी गई है? तो ये हो जाएगा सेलिब्रेटिंग पेशेंट सेफ्टी, ऑप्शन हो जाएगा बी, सेलिब्रेटिंग पेशेंट सेफ्टी। आगे देखेंगे बहत्तर नंबर हो जाएगा, वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो ये हो जाएंगे ग्लेन मैक्सवेल, ऑप्शन हो जाएगा डी। तिहत्तर नंबर है, लॉन टेनिस में किस खिलाड़ी ने पेरिस मास्टर्स का खिताब अपने नाम किया? लॉन टेनिस में किस खिलाड़ी ने पेरिस मास्टर्स का खिताब अपने नाम किया है? तो ये खिलाड़ी हो जाएंगे नोवाक जोकोविच, जो कि सर्बिया के हैं, ऑप्शन हो जाएगा सी। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, किस राज्य सरकार ने हाल ही में प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू करने का आदेश जारी किया है? किस राज्य सरकार ने प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू करने का आदेश जारी किया है? तो इसमें ऑप्शन मिस्टेक है, इसमें हो जाएगा तमिलनाडु जो राज्य सरकार है वो प्रोजेक्ट डॉल्फिन लागू करने का आदेश दिया है। इसमें क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा पचहत्तर नंबर, कृषि एवं किसान कल्याण विभाग ने किसके साथ मिलकर कृषि चौबीस बाई सेवन प्लेटफॉर्म को विकसित किया है? कृषि एवं किसान कल्याण विभाग ने किसके साथ मिलकर कृषि चौबीस बाई सात प्लेटफॉर्म को विकसित किया है? तो ये हो जाएगा वाधवानी इंस्टीट्यूट, ऑप्शन हो जाएगा सी, वाधवानी इंस्टीट्यूट। आगे देख लेंगे छिहत्तर नंबर हो जाएगा, फीडे महिला ग्रैंड स्विस 2023 का टाइटल भारत की किस चेस खिलाड़ी ने जीता है? बोल रहा है कि फीडे महिला ग्रैंड स्विस 2023 का टाइटल भारत के किस चेस खिलाड़ी ने जीता है? तो ये हो जाएंगी आर वैशाली, ऑप्शन हो जाएगा डी। सतहत्तर नंबर है, 2025 में चौबीसवीं एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप में मेजबानी कौन सा देश करेगा? 2025 में चौबीसवीं एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये देश हो जाएगा बांग्लादेश, ऑप्शन हो जाएगा सी। आगे देखेंगे अठहत्तर नंबर हो जाएगा, हाल ही में किस क्षेत्र में गेको की एक नई प्रजाति की खोज की गई है? हाल ही में किस क्षेत्र में गेको की एक नई प्रजाति की खोज की गई है? तो यह हो जाएगा पश्चिमी घाटी क्षेत्र में, ऑप्शन हो जाएगा ए। भारत में हाल ही में किस देश के साथ मोबिलिटी एंड माइग्रेशन एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए हैं? भारत ने हाल ही में किस देश के साथ मोबिलिटी एंड माइग्रेशन एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये देश हो जाएगा इटली, ऑप्शन हो जाएगा सी। और वही कहेगा कि रक्त के वर्षा किस देश में होता है? तो वो देश हो जाएगा इटली। आगे देखेंगे अस्सी नंबर क्वेश्चन है, वनडे विश्व कप इतिहास में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? वनडे विश्व कप इतिहास में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कहेगा कौन बन गए हैं? मोहम्मद शमी, ऑप्शन हो जाएगा बी। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा, अगला क्वेश्चन है इक्यासी नंबर देखेंगे, चुनाव आयोग ने चुनावी साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? चुनाव आयोग ने चुनावी साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये हो जाएगा शिक्षा मंत्रालय के साथ, ऑप्शन हो जाएगा डी। बयासी नंबर क्वेश्चन देखेंगे, एपीडा एपीडा ने भारतीय कृषि उत्पादों को निर्यात को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? एपीडा ने भारतीय कृषि उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए कहेगा किसके साथ समझौता किया है? तो ये हो जाएगा लुलु हाइपर मार्केट के साथ, लुलु हाइपर मार्केट के साथ, ऑप्शन हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन हो जाएगा तिरासी नंबर, एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में पुरुषों की 50 मीटर राइफल 3P event में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो ये हो जाएंगे तिरासी के ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर, ऑप्शन हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है चौरासी नंबर, भारत के किस स्टेडियम में महान क्रिकेट खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? भारत के किस स्टेडियम में महान क्रिकेट खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? तो यह स्टेडियम हो जाएगा वानखेड़े स्टेडियम जो कि मुंबई में है, ऑप्शन हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे पचासी नंबर हो जाएगा, किस देश ने हाल ही में भारतीयों को बिना वीजा यात्रा करने की सुविधा दी है? किस देश ने हाल ही में भारतीयों को बिना वीजा यात्रा करने की सुविधा दी है? तो ये देश हो जाएगा थाईलैंड। सफ़ेद हाथियों का देश थाईलैंड को कहते हैं। सफ़ेद हाथियों का देश किस देश को कहते हैं? तो थाईलैंड को कहते हैं। छियासी नंबर हो जाएगा, ब्यूटी वर्ल्ड मिडिल ईस्ट 2023 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? ब्यूटी वर्ल्ड मिडिल ईस्ट 2023 के कहेगा मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो ये हो जाएगा बी, दुबई। ऑप्शन हो जाएगा बी। सतासी नंबर हो जाएगा, हाल ही में किस ड्रोन को डीजीसीए से सर्टिफिकेशन प्राप्त हुआ है? हाल ही में किस ड्रोन को डीजीसीए से सर्टिफिकेशन प्राप्त हुआ है? तो ये हो जाएगा C, throttle aerospace systems. Option हो जाएगा सी, थ्रोटल एरोस्पेस सिस्टम। अट्ठासी नंबर है, विश्व का पहला एआई सेफ्टी समिट किस देश में आयोजित किया गया है? विश्व का पहला एआई सेफ्टी समिट किस देश में आयोजित किया गया है? तो ये देश हो जाएगा ब्रिटेन। ऑप्शन हो जाएगा ए। आगे देखेंगे नवासी नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, इंग्लैंड के किस क्रिकेटर ने विश्व कप 2023 के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो ये हो जाएंगे डेविड बिल्ली। ऑप्शन हो जाएगा सी, डेविड बिल्ली। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नब्बे नंबर हो जाएगा, क्रिकेट से जुड़े बैजबॉल शब्द को हाल ही में किस डिक्शनरी से जोड़ा गया है? क्रिकेट से जुड़े बैजबॉल शब्द को हाल ही में किस डिक्शनरी से जोड़ा गया है? तो ये डिक्शनरी हो जाएगा कोलिंस। ऑप्शन हो जाएगा बी। चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीता है? चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत ने कुल कितने एशियाई पदक कहेगा जीता है? तो ये जीता है 111। ऑप्शन हो जाएगा सी। आगे देखेंगे, कोलकाता नाइट राइडर्स ने किसे अपना नया मेंटर नियुक्त किया है? कोलकाता नाइट राइडर्स ने किसे अपना नया मेंटर नियुक्त किया है? तो ये हो जाएंगे गौतम गंभीर। ऑप्शन हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तिरानवे नंबर हो जाएगा, जलवायु परिवर्तन विशेषज्ञ प्रोसेस, प्रोफेसर सलीमुल हक का निधन हो गया है, वह किस देश के निवासी थे? बोल रहा है कि जलवायु परिवर्तन विशेषज्ञ प्रोफेसर सलीमुल हक का निधन हो गया है, वह किस देश के निवासी थे? तो वे थे बांग्लादेश के। ऑप्शन हो जाएगा D. Financial action task force ने हाल ही में किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट से हटाया है? चौरानवे नंबर क्वेश्चन है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने हाल ही में किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट से हटाया है? तो देश हो जाएगा अल्बानिया, जहाँ पे मदर टेरेसा का जन्म हुआ था 1910 में और इनका मृत्यु हुआ था उन्नीस सौ सत्तानवे में। इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ उनासी में और भारत रत्न दिया गया था उन्नीस सौ अस्सी में। इन्होंने कलकत्ता में मिशनरी ऑफ चैरिटी की स्थापना की थी उन्नीस सौ पचास में। आगे देखेंगे पंचानवे नंबर हो जाएगा, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस राज्य में बारह जीएसटी सेवा केंद्रों को लॉन्च किया है? तो राज्य हो जाएगा गुजरात, ऑप्शन हो जाएगा बी। छियानवे नंबर क्वेश्चन है, एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप में किस भारतीय शूटर ने भारत के लिए ग्यारहवां पेरिस ओलंपिक कोटा हासिल किया है? तो हो जाएंगे मनु भाकर, ऑप्शन हो जाएगा डी मनु भाकर। एयरबस ने भारतीय एयरोस्पेस क्षेत्र में प्रतिभा विकास को बढ़ावा देने के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया है? तो ये हो जाएगा आईआईटी कानपुर, ऑप्शन हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इंडिया मोबाइल कांग्रेस के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है? इंडिया मोबाइल कांग्रेस के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है? तो यह किया गया है नई दिल्ली में, ऑप्शन हो जाएगा बी। निन्यानवे नंबर हो जाएगा, केंद्रीय कैबिनेट ने केंद्रीय कैबिनेट ने जमरानी बांध परियोजना को मंजूरी दे दी है, ये किस राज्य से संबंधित है? केंद्रीय कैबिनेट ने जमरानी बांध परियोजना को मंजूरी दे दी है, ये किस राज्य से संबंधित है? तो ये राज्य हो जाएगा उत्तराखंड, ऑप्शन हो जाएगा सी। सौ नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान किस राज्य में एक सौ चौवन एक सौ चौबीस पीएम श्री स्कूलों का शुभारंभ किया है? केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने किस राज्य में एक सौ चौबीस पीएम श्री स्कूलों का शुभारंभ किया है? तो ये हो जाएगा हरियाणा राज्य, ऑप्शन हो जाएगा ए। यहाँ तक देखे हैं पार्ट वन और इसका अगला पार्ट आप लोगों को अच्छा लगेगा तो अगला पार्ट जल्द ही लाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद, और वीडियो पसंद आ रहा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।